तो एक करेक्शन के बाद अपना अगला टॉपिक क्या होगा ध्यान से सुनिएगा। Children, there is a person who is a landlord and there is a person who is a tenant. अब लैंडलॉर्ड और टेनेंट का रिश्ता थोड़ा सास बहू टाइप का होता है। पहले तो बहुत खुश होता है लैंडलॉर्ड, टेनेंट आया टेनेंट आया, एक महीने बाद बेचारा परेशान हो जाता है, किराया नहीं दे रहा टाइम से। तो ये जो चौड़े चेहरे वाले अंकल जी हैं लैंडलॉर्ड हैं, और ये जो सो कॉल्ड पतले चेहरे वाला है सीधा साधा मेरी तरह, ये टेनेंट है। अब लैंडलॉर्ड ने अपनी प्रॉपर्टी टेनेंट को दे दी कि लो भाई तुम इस प्रॉपर्टी को ऑक्यूपाई करो, तुम इसमें रहो, अपने परिवार को रखो, मेरे को भी कभी कभी पार्टी में बुला लेना। He said okay no problem. Monthly rent is agreed to be eight thousand rupees. थोड़ा कम लग रहा है क्या? हाँ सर कम ही लग रहा है, चलिए नौ हजार कर देते हैं, nine thousand per month. Tenant uncle जो थे ये थोड़ा विदेश में रहते थे, इन्होंने सोचा कि मेरी फैमिली को प्रॉब्लम ना हो, इसलिए इन्होंने लैंडलॉर्ड अंकल को फिफ्टी थाउजेंड रुपीज पे कर दिया। कितना बच्चों? Fifty thousand, which covers the rent for the month of April, that is nine thousand. Yes or no? Which covers the rent of May, nine thousand. Yes or no? Sir आपने तो बताया ही नहीं कि प्रेमाइसेस कब से लिए गए हैं हायर पे, एक अप्रैल दो हजार तेईस से। It covers the rent of June also, nine thousand. Yes or no? जुलाई का भी रेंट इस नौ हजार के अंदर कवर्ड है। अगस्त का भी अगर मैं बोलूं तो कवर्ड है। One two three four five, कितना हो गया बच्चों ये? फोर्टी फाइव थाउजेंड रुपीज। तो पचास हजार रुपए में टेनेंट अंकल ने अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, पांच महीने का रेंट तो पूरा पूरा दे दिया। और अब इसने अपनी फैमिली को फोन किया कि in the month of September पंद्रह दिन बाद भाग जाना, और फैमिली रैन अवे। रिडल समझ में आ गया? The family ran away. What is the amount of loss to the landlord? बताइए बताइए बताइए। फोर थाउजेंड। कैसे? सितंबर में भी कितना रेंट मिलना चाहिए? नाइन फिफ्टी इसने एडवांस दिया था बच्चों, तो उसके बाद पांच हजार रुपए एडजस्ट हो गया।
चिल्ड्रन पाँच हज़ार रुपए एडजस्ट हो गया, यस और नो? अब पाँच हज़ार रुपए एडजस्ट हो गया तो पचास हज़ार जो उसने दिया था वो पूरा हिसाब क्लियर। सितंबर का भी रेंट नाइन थाउज़ेंड है, बट फैमिली भाग गई तो अल्टीमेटली नौ हज़ार रुपए जो मिलना था पाँच ही एडजस्ट हो पाया, फैमिली रैन अवे, तो लॉस कितना हो गया children? Four thousand. So four thousand is called as partial loss और complete loss? Partial loss. So people understood how we calculated so called partial loss children. लोगों को समझ में आ गया कैसे हमने पार्शियल लॉस कैलकुलेट किया। ऐसे ही चिल्ड्रन आपको कैलकुलेट करना पड़ेगा Partial Arrears. क्या कैलकुलेट करना पड़ेगा? Partial Arrears. सर ये क्या कहानी है? कहानी बड़ी आसान है बच्चों, कोई प्रॉब्लम की बात नहीं है, एकदम आसान कहानी है, एकदम आसान कहानी। ये कहानी सबको समझ में आ गई? ये कहानी समझ में आ गई? तो एग्जाम्पल कुछ इस तरह से है। एक कंपनी है जिसने शेयर्स इशू किए, फेस वैल्यू दस रुपए, application money two rupees, allotment money four rupee, first call money three rupee and second call money two rupee. कहानी समझ में आ रही है? ओ सॉरी, वन रुपी। चलिए अब ध्यान से सुनिएगा मेरी बात। देयर वाज अ पर्सन जिसका नाम था मिस्टर टी, एंड इस पर्सन ने कंपनी को शेयर्स के लिए अप्लाई किया। सर कितने शेयर्स के लिए? Children he applied for two thousand, because over subscription था तो डेफिनेटली ट्रू प्रो राटा का कॉन्सेप्ट आ गया, और इस बेचारे को शेयर्स मिले सिर्फ और सिर्फ कितने? पंद्रह सौ। तो बच्चों क्या इसे सपना आ रहा था कि इसके शेयर्स काट पीट दिए जाएँगे? नो। इसने कंपनी को एप्लीकेशन मनी तो दो हजार शेयर्स पे भेजा, बट बेचारे को भेजना कितने पे चाहिए था? पंद्रह सौ शेयर्स पे। तो लैंडलॉर्ड की कहानी तो अब समाप्त होती है, तो इसलिए लैंडलॉर्ड अंकल को यहाँ से गायब कर देते हैं। कॉन्सेप्ट क्योंकि कुछ ऐसा ही था। तो अब इस पर्सन ने टू थाउजेंड शेयर्स पे बच्चों at the rate of two rupee company को अननोइंगली कि इसके शेयर्स का एप्लीकेशन काट दिया जाएगा, कितने पैसे भेजे? Four thousand.
Four thousand.
But company ने बच्चों इसको शेयर्स कितने दिए ओवर Subscription में? फिफ्टीन हंड्रेड। तो क्या इसको दो हजार शेयर्स में पैसा भेजना चाहिए था? बट क्या करे, इसको नहीं पता था। तो actually how much money he should be sending to the company children? Three thousand. But कितना कंपनी इस पर्सन से पैसा ले चुकी है?
फोर थाउज़ेंड और एक्चुअली इसे भेजना कितना था? Three thousand so how much is the excess money he has sent children one thousand अब कंपनी के आर्टिकल्स में लिखा होता है कि हम मनी रिफंड करेंगे एडजस्ट करेंगे। और मैंने आपको बताया कि अगर कुछ ना लिखा हो तो क्या करेंगे हम? एडजस्ट तो बच्चों एप्लीकेशन के बाद कौन सी स्टेज आती है? अलॉटमेंट अलॉटमेंट पे एक शेयर पे कितना पैसा है चिल्ड्रन फोर रुपी क्या ये पर्सन अपने 1500 शेयर्स पे पैसा भेजेगा या 2000 पे भेजेगा? 1500 because इसको मिले 1500 शेयर्स तो how much he suppose to send children six thousand और इसका एक हज़ार रुपए कंपनी के पास ऑलरेडी जमा है। How much balance is he required to send to the company five thousand rupee और अगर मैं आपसे बोलूँ that the person ran away the person ran away what would be the amount of arrear children five thousand but normally आप Arrears कैसे निकालते थे अलॉटमेंट पे? Number of share held into allotment money per share but over subscription के केस में अरियर का कैलकुलेशन ही पूरा का पूरा बदल जाएगा। एंड अकॉर्डिंगली फोरफीचर में हम ये पैसा जब्त कर लेंगे। क्यों जब्त कर लेंगे सर आप? क्योंकि इतना ही पैसा तो इससे मिला है। और अलॉटमेंट पे अरियर कितना होगा चिल्ड्रन फाइव थाउज़ेंड समझ में आई बात? तो अरियर के केस में सॉरी ओवर Subscription के केस में अरियर का calculation has to be totally different so this person children paid how much money? Four thousand and how much is pending on allotment children? Five thousand तो अलॉटमेंट का अरियर पाँच हज़ार। सर कॉल का अरियर कितना होगा? कॉल में there is no problem पंद्रह सौ शेयर है इसके पास। ये बेचारा अलॉटमेंट ही पूरी नहीं दे पाया। क्या कॉल का पैसा दे पाएगा? नो no. तो कॉल पे तो अरियर एज यूजुअल जैसे हम कैलकुलेट करते थे, वैसे ही कैलकुलेट करेंगे। Got it clear got it clear children तो this is the total amount of arrears and जो पैसा आपको सीज करने को बोला जाएगा that would be how much children that would be how much rupees बताइए बताइए बताइए। कितना पैसा ये दे चुका है कंपनी को अपने 2000 शेयर्स पे एप्लीकेशन के टाइम पे? चार हज़ार तो कंपनी कितना पैसा बच्चों इसका जब्त कर लेगी?
Four thousand.
कंपनी कितना पैसा जब्त करेगी इसका? Four thousand rupee. And the amount of arrears would be how much?
फाइव थाउज़ेंड कैसे आएगा? फाइव थाउज़ेंड तो सिर्फ़ अलॉटमेंट का अरियर है। कॉल पे कितना हो गया? कॉल पे कितना हो गया? फाइव प्लस सिक्स, टोटल ग्यारह हज़ार का अरियर होगा। तो जब ओवर Subscription का क्वेश्चन आता है, कॉल इन अरियर का कैलकुलेशन बदल जाता है। जो अमाउंट सीज करते हैं उसका कैलकुलेशन बदल जाता है। जो आपने फॉर्मूले लिखे थे number of shares forfeited into amount paid and all, वो सब फॉर्मूले अब नहीं लगेंगे। गॉट it? तो ये कैलकुलेशन आपको दो तीन जगह फ़ायदा पहुंचाएगा। एक बार जब आपको ये पता लगाना हो कि अलॉटमेंट पे अरियर कितना है, प्लस जब आप फोरफीचर की एंट्रीज करेंगे तो ये कैलकुलेशन काम आएगा। तो आप इस एग्जाम्पल को नोट डाउन करिए। फिर मैंने बहुत बढ़िया तरीके से इसके स्टेप्स बनाए हुए हैं, उन स्टेप्स को आप एक एक करके फॉलो करते जाएँगे तो आप भूलेंगे नहीं। ओके, तो मैं यहाँ पे एक एग्जाम्पल भी लिख देता हूँ children. Entry for allotment receipt used to be bank account debit, call in arrear account debit to share allotment. तो यहाँ पे बच्चों अलॉटमेंट पे कितना अरियर आपको नजर आ रहा है? चिल्ड्रन अलॉटमेंट पे कितना अरियर आपको नजर आ रहा है? बच्चों अलॉटमेंट पे कितना अरियर नजर आ रहा है? फाइव थाउजेंड रुपीज। समझ गए? और जब हम कल को फोरफीचर की एंट्री करेंगे तो I tell you कि फोरफीचर की एंट्री में भी ये कॉन्सेप्ट कैसे आएगा। ध्यान दीजिएगा मेरी बात पे। It's equity share capital account debit. तो बच्चों नंबर ऑफ शेयर्स कितने हैं इसके पास? चलो नंबर ऑफ शेयर्स कितने थे? पंद्रह सौ। दस रुपए के रेट से कितना पैसा शेयर कैपिटल में आप लिखेंगे? फिफ्टीन थाउजेंड। जब्त कितना करेंगे बच्चों आप? फोर थाउजेंड। और अरियर कितना होगा? पाँच हजार अलॉटमेंट पे, साढ़े चार और डेढ़ छह, वो कितना हो गया चिल्ड्रन? समझ में आई कहानी? चिल्ड्रन कहानी समझ में आई? समझ में आ गया Partial Arrears की इंपॉर्टेंस क्या है? 99% बच्चे बोर्ड एग्जाम में इसको गलत कर देते हैं क्योंकि वो इस कैलकुलेशन को ही नहीं पढ़ के जाते हैं, सोचते हैं कि हो जाएगा, बट हो नहीं पाता until unless children you have done buffer practice. बहुत ही ज्यादा प्रैक्टिस की जरूरत है इस कॉन्सेप्ट में। अगर आपने प्रैक्टिस की है तो तो आप कुछ कर पाएँगे, वरना बैंड बज जाती है अच्छो अच्छो की। खैर आपकी बैंड मैं नहीं बजने दूँगा, परेशान ना होइए, क्योंकि आप कैलकुलेशन को समझ गए हैं। तो steps have been written in very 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 proper manner. बस यही स्टेप्स आपको फॉलो करने हैं और पता लग जाएगा कितना अमाउंट Arrears का होगा और सबसे इंपॉर्टेंट क्या है, कितना अमाउंट फोरफीट होगा। क्योंकि क्वेश्चन तो यही बोलेगा कि ही पेड एप्लीकेशन, तो बच्चे क्या करेंगे, पंद्रह सौ शेयर्स इंटू दो रुपए कितना हो गया, तीन हज़ार और फोरफीटेड में तीन हज़ार लिख देंगे। बट क्या उसने तीन हज़ार रुपए दिए थे आपको? उसने एक्चुअली तो आपको दो हज़ार शेयर्स पे पैसा दिया था। समझ में आ गई बात? तो अरियर में गलती आपको नहीं करनी है, कैलकुलेशन याद रखना है। समझ में आ गई बात? समझ में आ गई बात? फिर से सुन लीजिए। If I say the person failed to pay allotment and calls, as a result his shares were forfeited, तो अगर आप इस बात पे ध्यान ना दें कि क्वेश्चन ओवर सब्सक्रिप्शन का है, तो आप तो सोचेंगे भाई पंद्रह सौ शेयर्स हैं, दो रुपए के रेट से एप्लीकेशन उसने दिया है, फोरफीटेड में कितना आ जाएगा? तीन हजार। पंद्रह सौ शेयर्स हैं, चार रुपए, तीन रुपए, एक रुपए, what is children four plus three plus one, eight, eight into fifteen hundred क्या होगा? आप यहाँ पे बारह हजार लिख देंगे। तो यहाँ पे लिखेंगे तीन हजार, यहाँ लिखेंगे बारह हजार, पंद्रह सौ तब भी आ जाएगा। आपको हवा ही नहीं लगेगी कहाँ क्वेश्चन गलत हो गया आपका। नहीं समझे? नहीं समझे? अगर मैं आपसे कहूँ कि इसके पास पंद्रह सौ शेयर्स थे और फोर फीट हो गए, ठीक है, थे, फोर फीट हो गए, इसने एप्लीकेशन दिया, आगे कुछ नहीं दिया, fifteen hundred into two is what children, three thousand. पंद्रह सौ शेयर्स थे, ये वाला आठ रुपए नहीं दे पाया, पंद्रह सौ इंटू आठ कितना हो जाएगा? बारह हजार हो गया पंद्रह। बट अकल लगाइए, थे पंद्रह सौ, बट इसने मांगे कितने थे? दो हजार। लॉजिक समझ में आया कि नहीं आया? किसी ने देखा कि आपके पापा ने आपको तीन चीजें बर्थडे में लेकर दी, वो बहुत खुश था, अरे वाह तुम्हारे पापा कितने अच्छे हैं, तीन चीज लेकर दे रहे हैं, तीन सौ मांगी थी तो तीन दी हैं। आप दुख व्यक्त कर रहे हैं और वो खुशी व्यक्त कर रहा है। Got it clear? Got it clear? क्या प्रॉब्लम है रजानी जी? पंद्रह सौ शेयर्स हैं, दो रुपए इसने एप्लीकेशन का दिया तो कितना पैसा दिया? तो आप यहाँ पे तीन हजार लिख बैठेंगे गलती से। पंद्रह सौ शेयर्स हैं, इसने क्या नहीं दिया? आठ रुपए, आठ रुपए इंटू पंद्रह सौ कितना होता है? आप यहाँ बारह हजार लिख बैठेंगे और आपको हवा ही लगेगी कब ये गड़बड़ हो गया। एक्चुअली पंद्रह सौ शेयर फोरफीट हुए हैं, बट उसने अप्लाई कितने के लिए किया था? Two thousand. Two thousand shares पे उसने अपना पैसा भिजवाया कि पंद्रह सौ पे भिजवाया? टू थाउजेंड पे। तो company is in receipt of how much money from him? Four thousand. तो कंपनी जब्त भी कितना पैसा करेगी? फोर थाउजेंड। तो अगर आप ये Partial Arrears का कॉन्सेप्ट ओवर सब्सक्रिप्शन में अपने ध्यान में नहीं रखेंगे और आप नॉर्मल क्वेश्चन की तरह सॉल्व करके चले आएँगे तो आपका डुअल एस्पेक्ट तो मिल जाएगा। पंद्रह सौ इंटू दो is three thousand, fifteen hundred into eight is twelve thousand, तो twelve and three is what? Fifteen. But आना ट्वेल्व और थ्री नहीं है, आना कितना है? फोर और इलेवन आना है। समझ में आया कहां पे बच्चे गलती करते हैं? इसलिए इस टॉपिक को अलग से पढ़ाना बहुत इंपॉर्टेंट बन जाता है। क्यों? क्योंकि इस पर्सन ने अप्लाई कितने शेयर्स के लिए किया है?
कितने शेयर्स के लिए किया है? दो हज़ार के लिए। इस बेचारे ने पेमेंट कितने शेयर्स पे करवाया है? टू थाउज़ेंड पे at the rate of two कितना आया? तो कंपनी के पास उसके चार हज़ार पड़े हैं तो कंपनी जब्त कितना करेगी? टू थाउज़ेंड तो सॉरी फोर थाउज़ेंड तो अभी तक जब हम क्वेश्चन करते थे, उसके अप्लाइड और अलॉटेड शेयर सेम होते थे बट अब क्या अप्लाइड और अलॉटेड सेम है? नो no. अभी तक आपने जितना भी असाइनमेंट किया, कहीं पे ऐसा था that he applied for more and he was allotted less no because over subscription था ही नहीं अभी तक तो forfeiture के केस में। अब आ गया ओवर Subscription तो अगर आप इन दोनों बातों को ध्यान में नहीं रखेंगे, आपकी एंट्री में डुअल एस्पेक्ट तो मैच करता रहेगा और आप गलत एंट्रियाँ कर देंगे। आप एंट्री क्या करेंगे? आप कहेंगे, अरे नॉर्मल सा क्वेश्चन है। चलो लिखो इक्विटी शेयर कैपिटल पंद्रह सौ शेयर्स दस रुपए का कॉल्ड अप कितना आ जाएगा? पंद्रह हज़ार। He paid which stage children कौन सी स्टेज पे कर दी है? एप्लीकेशन कितने रुपए का एप्लीकेशन है? दो रुपए का। तो पंद्रह सौ शेयर्स पे कितना होगा? तीन हज़ार। कौन कौन सी स्टेज उसने नहीं दी हमको? अलॉटमेंट एंड कॉल कितने रुपए की हो गई? आठ रुपए की। पंद्रह सौ शेयर्स पे कितनी हो गई? बारह हज़ार। आप ये एंट्री करके चले आएँगे और ये एंट्री पूरी तरह से मच्छर कीड़े काटी हुई गलत एंट्री है। अंडरस्टूड क्यों ये एंट्री गलत है? इसलिए गलत है क्योंकि आपने जरा भी ध्यान दिया ही नहीं, उसके 1500 शेयर्स थे 101 percent correct but did he apply for 1500 shares children? No, he applied for 2000 कितने शेयर्स पे एप्लीकेशन भिजवाया उसने? 2000 शेयर्स पे। कितना पैसा आया कंपनी के पास? 4000 तो कंपनी जब्त भी कितना करेगी? 4000 और अगर आपने इस बात को ध्यान में नहीं रखा तो आप तो ये एंट्री पास करके चले आएँगे। डुअल एस्पेक्ट तो कंप्लीट कर गया, बट क्या ये एंट्री सही है? नो, ये एंट्री सरासर गलत एंट्री है। खोपड़े में बात गई कि नहीं गई? What is the importance of partial arrear समझ में आ गया? तो इस एग्जाम्पल को नोट डाउन करिए, फिर मैं आपको सीक्वेंशियल प्रोसेस में कॉन्सेप्ट सिखाता हूँ। चलिए, तो बातें समझ में आ गई सबको? तो फिर से मेरे सवालों का लोग जवाब देंगे। मिस्टर टी ने कितने शेयर्स के लिए अप्लाई किया था बच्चों? 2000। क्या इसे सपना आ रहा था कि कंपनी से 1500 शेयर्स देगी? तो अनजाने में इसने दो रुपए दो हजार शेयर्स पे भिजवा दिए। टोटल कितना पैसा भिजवाया? बट भिजवाना चाहिए था इसको सिर्फ 1500 शेयर्स पे दो रुपए। कितने पैसे ही है सेंट मोर अननोइंगली? तो याद करिए ओवर Subscription में टेबल में क्या सिखाते थे कि अगर एक्स्ट्रा पैसे एप्लीकेशन पे आ गए आर्टिकल के अकॉर्डिंगली या तो रिफंड होगा या तो एडजस्ट होगा, कुछ नहीं लिखा होगा तो एडजस्ट। तो ये एक हजार जो एक्सेस है एप्लीकेशन पे बच्चों, अगली स्टेज अलॉटमेंट पे वो एडजस्ट होगा। कितना मिलना है अलॉटमेंट पे पैसा चलन? छह। एक तो पहले से ही मिल चुका है ना चाहते हुए ज्यादा अननोइंगली, तो now he is suppose to pay how much on allotment children? Only फाइव थाउज़ेंड रुपी और ये भाग गया। तो बच्चों अरियर फाइव का होगा अलॉटमेंट पे या पूरे सिक्स का होगा? फाइव पे। और उसके बाद जैसे अरियर निकालते थे नॉर्मली पुराने जमाने में वैसे ही निकलेगा। ठीक? तो जब आप अलॉटमेंट पे अरियर लिखेंगे you are not suppose to write six thousand क्योंकि एक तो पहले ही एडजस्ट हो गया, कितना लाएँगे वो? फाइव थाउज़ेंड ही अरियर लेके आएँगे आप। समझ में आ गया? और इसी तरह से जब आप फोरफीचर की एंट्री करेंगे तो भाई पंद्रह सौ शेयर फोरफीट हुए। कॉल्ड अप वैल्यू दस रुपए के हिसाब से कितनी हो गई? पंद्रह हज़ार। अरियर कितना होगा? फाइव अलॉटमेंट का, साढ़े चार हज़ार फ़र्स्ट कॉल का, साढ़े नौ और डेढ़ हज़ार फाइनल कॉल का। कितना अरियर आया चिल्ड्रन? इलेवन। और कितना पैसा उसने एप्लीकेशन पे अननोइंगली दिया था हमको? फोर। बस वही फोर हम जब्त कर लेंगे। तो जब भी क्वेश्चन ओवर Subscription का होगा, आपके जो नॉर्मल फॉर्मूले थे वो सारे के सारे फ्लॉप शो हो जाएँगे। ये अपग्रेडेड वर्जन है। ये वो मच्छर हैं जो नॉर्मल वो ऑल आउट से नहीं मरते हैं। इनके लिए हिट छिड़कनी पड़ेगी थोड़ी सी। समझ में आई बात कि नहीं आई? समझ में आ गया सबको? पक्का? तो बच्चे गलती कहाँ पे करते हैं? कॉन्सेप्ट की इंपॉर्टेंस को समझिए। अगर वो नॉर्मल एंट्री कर दें, number of shares forfeited into amount paid by the defaulter, तीन हज़ार आ गया। Number of shares forfeited into amount unpaid by the defaulter, बारह हज़ार आ गया। बट ये एंट्री एकदम गलत है आपकी, क्योंकि उसने पे कितना किया रियलिटी में? फोर। तो हम जब्त कितना करेंगे चिल्ड्रन? फोर। अलॉटमेंट पे एरियर कितना है? फाइव। और कॉल्स पे सिक्स, तो टोटल कितना हो गया? ग्यारह। बट इंडिविजुअल फॉर्मूले ओवर Subscription के केस में नहीं काम करते, सिर्फ़ कैपिटल के लिए काम करेगा बस। तो इसी चेंज्ड फॉर्मूले की पढ़ाई हमको करनी है। Got it? Example copied everybody? सबने लिख लिया? सबने लिख लिया? गलत और सही क्या ये भी समझ में आ गया? पक्का? अपडेट करिए फास्ट। चलिए तो बच्चों आपके सामने आ गई कहानी मेरी जुबानी, computation of arrears in case of over subscription. जो अभी एग्जांपल दिया था कुछ वैसा ही है। इसके लिए बच्चों मैं चाहूँगा कि आप क्वेश्चन नंबर 42 पे जिक्र करें। A company limited offered 20,000 shares of 100 each, payable as 20 on application, 30 on allotment, 25 on call and 25 on final call. Application आपको कितने शेयर्स का मिला बच्चों? 35,000। दस हजार रिजेक्ट कर दिया, पंद्रह हजार वालों को दस हजार दे दिए, तो पंद्रह और दस पच्चीस हो गए। कितने बचे बच्चों? And remaining were accepted in full. Got it clear? तो स्टेप बाय स्टेप चलेंगे ताकि आपको समझ में आएगी रियलिटी में क्वेश्चन होता कैसे है। रेडी? चलिए तो सबसे पहले एनालिसिस टेबल बनाते हैं बच्चों। पहली कैटेगरी टेन थाउज़ेंड जिन्होंने अप्लाई किया, we gave them how many? Nil.
दूसरी कैटेगरी चिल्ड्रन जिन्होंने 15 के लिए अप्लाई किया, उन्हें कितने दे दिए? 10। कुल हमारे पास थे 20,000। और तीसरी कैटेगरी चिल्ड्रन जिन्होंने 10 के लिए अप्लाई किया, उन्हें भी दे दिए 10। करेक्ट? एक शेयर पे एप्लीकेशन मनी कितना है चिल्ड्रन? 20 रुपी। जो प्रवचन सुनने आए हो प्रवचन सुने, बाकी साथ साथ सॉल्व भी करें, क्योंकि बाबा जी का प्रवचन नहीं चल रहा है। 20 रुपए के रेट से चिल्ड्रन फर्स्ट कैटेगरी का यहाँ पे शायद 2 लाख रुपए आएगा, if I am not wrong, और यहाँ पे निल आना चाहिए। How much is the excess? 2 lakh. इन बेचारों को शेयर ही नहीं दिया गया, भाग इनका पैसा लेके विजय माल्या की तरह। Very good, refund. Second category का जिक्र बाद में करते हैं, पहले थर्ड वाले का कर लेते हैं। They paid us how much money बच्चों? 2 lakh, and they were also suppose to pay how much? 2 lakh. Any excess we have for them? No, कोई एडजस्टमेंट रिफंड कुछ नहीं होता। इतनी कहानी सबको समझ में आ गई। अब आते हैं दूसरी और सबसे बढ़िया कैटेगरी पे। 15,000 वालों ने 20 रुपी के रेट से कितना पैसा दे दिया बच्चों? 3 लैक्स। देना था 10,000 शेयर्स पे 20 रुपए के रेट से how much? 2 lakhs. Excess कितना बच गया? 1 लाख। अब मैंने आपको टेक्निक बताई है बच्चों, टेक्निक बताई है। अगली स्टेज ये कौन सी पे करेंगे आफ्टर एप्लीकेशन चिल्ड्रन? अलॉटमेंट। सिर्फ दूसरी कैटेगरी की बात कर रहे हैं। कितने शेयर्स पे ये लोग अलॉटमेंट का पैसा भेजने की सोच रहे हैं? How much? 10,000। 3 lakh रुपए भेजेंगे। 1 लाख हमारे पास ऑलरेडी पड़ा हुआ है, शर्म नहीं आती पैसे मांगते हुए? पूरा 3 लाख मांगेंगे। कितना मांगेंगे? कितना नहीं मांगेंगे? 1 लाख। और टेक्निक बताइए मैंने आपको, अमाउंट ड्यू 3 लाख, एक्सेस 1 लाख, दोनों में से कम क्या है? दोनों में से कम कम है 1 लाख का। चलिए टोटलिंग कर लें धनाधन। Here it is children, 2 lakh dash dash, here it is 1 lakh, और यहाँ पे आएगा 3 2 5 2 7 लाख, और यहाँ पे आएगा 4 लाख। ठीक, पीपल अंडरस्टूड कैसे टेबल बना? चलिए सर, वो जो अभी आपने कैलकुलेशन सिखाया था वो कहाँ काम आएगा? थोड़ी देर में काम आएगा, परेशान मत होइए। सबसे पहली एंट्री एप्लीकेशन मनी रिसीव करने की क्या होगी? देखा कितनी तेज चहक रहे हैं लोग, सब होमवर्क का कमाल है। Bank account debit to equity share application. और जो लोग आज ज्यादा होमवर्क नहीं संभाल पा रहे हैं वो कल को भविष्य में ज्यादा पैसे भी नहीं संभाल पाएँगे, या तो भगवान उनको उतना कमाने नहीं देंगे, या कमाएँगे तो इनकम टैक्स रेट पड़ जाएगी उनके घर पे। तो इसलिए ये श्राप मिलते रहेंगे, होमवर्क करते रहिए। सो बच्चों 20,000 शेयर्स थे, बट कंपनी को एप्लीकेशन कितने का मिला? थर्टी फाइव तो thirty five thousand into twenty is seven lakhs चाहे तो आप तीसरे कॉलम की वैल्यू भी लिख सकते हैं, एक ही बात है। अगली एंट्री क्या होती है बच्चों? Equity share application account debit to nothing to equity share capital account. बस बच्चों, खत्म, छुट्टी। और कुछ? क्या? हमेशा पैसे की लेन देन की बात करेंगे आपसी लोग। थोड़ा दान धर्म भी करिए। और क्या आएगा? To equity share allotment. Can anybody answer की कॉल्स इन एडवांस क्यों नहीं है?
ये भी वो शेयर होल्डर नहीं।
क्या कह रहे हैं?
सर अभी वो शेयर
अभी शेयर होल्डर नहीं है।
बना सके।
अभी अलॉटमेंट के बाद कोई पैसा एडजस्ट ही नहीं हुआ भाई। गुड मॉर्निंग, सो रहे हैं कुछ लोग। सात लाख यहाँ पे आएगा बच्चों, बीस हजार शेयर्स पे बीस रुपए के रेट से चार लाख। बैंक में कितना लिखेंगे हम? टू लाख। और अलॉटमेंट में कहाँ लिखेंगे? क्रेडिट में एक लाख। समझ में आ गया? यहाँ तक तो पुराना ही चल रहा है, कोई नया तो नहीं है? बासी खाना एकदम। चलिए, what is the entry for allotment due बच्चों? Equity share allotment account debit to equity share. पूरी स्पेलिंग लिखिएगा। I am not going to appear for the exam, you people have to. कितने शेयर्स हैं बच्चों जिन पे अलॉटमेंट कंपनी मांगेगी? बीस हजार। तीस रुपए के रेट से how much? Six lakhs. चलिए अब कुछ बहुत ही धमाकेदार पढ़ने जा रहे हैं, बहुत ही ज्यादा धमाकेदार चल रहा है, बहुत ज्यादा धमाकेदार। अब यहाँ पे लिखा है director made both the calls, one shareholder holding 300 shares belonging to the group applying for 1500। किस प्रजाति का ये जानवर है? सेकेंड कैटेगरी का, ठीक है। इस पर्सन ने अलॉटमेंट और कॉल का पैसा नहीं दिया। Is that clear? अगर मैं आपको अरियर ओवर सब्सक्रिप्शन में कैलकुलेट करना ना सिखाऊं तो आप क्या नादानी करेंगे? 300 शेयर्स, बीस, सॉरी, तीस रुपए का अलॉटमेंट, what is तीन सौ इंटू तीस चिल्ड्रन?
नाइन थाउज़ेंड आप बोलेंगे, सर, यही अरियर है। टोटल बकवास। क्यों? ध्यान से सुनिएगा बच्चों। यहाँ पे लिखा है belonging to the category applying for how many fifteen thousand shares अगर आप इंडिया में रहते हैं तो क्या रशिया यूक्रेन की वॉर का आपके ऊपर कोई असर पड़ेगा? खास नहीं। पड़ेगा, बहुत ज़्यादा नहीं पड़ेगा। बट अगर रशिया यूक्रेन में रह रहे हैं तो बहुत ज़्यादा पड़ेगा। बहुत ज़्यादा पड़ेगा। खोपड़े में बात गई, सबको समझ में आ गया? तो ये पर्सन उस कैटेगरी का है जहाँ पे लोगों ने कितने शेयर्स के लिए अप्लाई किया है? फिफ्टीन थाउज़ेंड और लोगों को मिले कितने हैं बच्चों? Ten thousand moral of the story is this हम भी पार्टी में गए, आप भी पार्टी में गए। आप जिस पार्टी में गए, वहाँ ज़्यादा लोग आ गए। तो पार्ट ऑफ़ द खाना मिलेगा या पूरा भरपेट खाएँगे? पार्ट। बट मैं जिस पार्टी में गया, वहाँ कम लोग आए थे तो हमको पूरा खाना मिल जाएगा। Is that clear समझ में आ गया? तो इस कैटेगरी में ध्यान देने वाली बात है people applied for how many share children fifteen but they got how many ten thousand तो सब लोगों ने कुछ ना कुछ पैसा एक्सेस दिया। सबका एक्सेस कहाँ पे एडजस्ट हो गया? अलॉटमेंट में। इस पर्सन को भी 300 शेयर्स मिले हैं चिल्ड्रन 300 मिले हैं। I repeat 300 मिले हैं। क्या बच्चों इसने 300 ही मांगे होंगे? नो दस लोग कार से जा रहे थे। कार पार्क कर दी, सबकी गाड़ी में चोरी हुई है। तो आपकी गाड़ी में भी तो चोरी हुई होगी ना। तो जब सब लोगों ने 15 के लिए अप्लाई किया and they happen to get 10 ये महान आत्मा 300 शेयर लेके जो बैठा है, क्या इसने 300 के लिए अप्लाई किया होगा? एब्सोल्युटली not इसने भी अप्लाई थोड़े ज़्यादा के लिए किया होगा। Is that clear तो I want to keep things simple तो सबसे पहले जरा अकाउंटिंग की बात कर ले, फिर गणित करेंगे। इसने कौन सा पैसा नहीं दिया बच्चों? अलॉटमेंट और कॉल्स तो अलॉटमेंट पे एरियर हो गया। झटपट मेरे को लोग एंट्री बताएँ क्या होगी अलॉटमेंट पे children bank account debit then calls in Arrears account debit. अभी मैं आपको एक ट्रिक भी बताऊँगा जिससे आपको पता लग जाएगा ये धमाकेदार कैलकुलेशन कब करना है और कब नहीं करना है। और बच्चे कहेंगे, सर, पहले ट्रिक ही बता दीजिए। अरे नहीं भाई, ऐसा कैसे चलेगा? थोड़ी मेहनत तो करवाएँ। चलो अलॉटमेंट में कितना ड्यू था? सिक्स लाख। कितना ऑलरेडी मिल चुका है? सबके सब पैसा दे दें तो एट मैक्स कितना मिलेगा? पाँच लाख। बट कुछ लोगों ने पैसा नहीं दिया। रेडी फॉर द कैलकुलेशन तैयार हैं पूरी तरह से? डरेंगे तो नहीं? चलिए।
सबसे पहला काम स्टेप वन कंप्यूट करिए कि कितने शेयर्स उसको अलॉट हुए हैं, अगर क्वेश्चन अप्लाइड दे देता है तो। या कैलकुलेट करिए कि कितने शेयर्स उसने अप्लाई किए अगर क्वेश्चन अलॉटेड देता है। दोनों में से एक ही चीज़ अप्लाई करेंगे, या ये या ये। आपको नंबर ऑफ़ शेयर्स अलॉटेड भी चाहिए और नंबर ऑफ़ शेयर्स अप्लाइड भी चाहिए। बताइए बच्चों, यहाँ पे आपको क्या दिया हुआ है? अप्लाइड की अलॉटेड? अलॉटेड कैसे पहचानेंगे? होल्डिंग उसके पास है। तो अलॉटेड है, आप क्या निकालेंगे? अप्लाइड। ये फॉर्मूला है बच्चों, मेरे को आज तक नहीं याद हुआ, पिछले 25-26 साल से पढ़ा रहा हूँ, आपको भी याद नहीं होगा। एक यूनिटरी मेथड बताता हूँ। पंद्रह हज़ार के लिए जिन्होंने अप्लाई किया, सॉरी टेन थाउज़ेंड के लिए जिन्होंने अप्लाई किया, पूरा जब तक मिटा के लिखेंगे आएगा नहीं। Those who were allotted ten thousand बच्चों, they applied for how many? Fifteen thousand. जिसने एक शेयर अलॉट करवाया कंपनी से, उसने कितने के लिए अप्लाई किया होगा? फिफ्टीन अपॉन टेन और जिनको तीन सौ मिले, उन्होंने कितने शेयर्स के लिए सो कॉल्ड अप्लाई किया होगा? आंसर आ जाएगा बच्चों? आंसर आ जाएगा? आंसर आ जाएगा बच्चों? चलिए ज़ीरो ज़ीरो बन गया हीरो, ज़ीरो ज़ीरो बन गया हीरो, ज़ीरो ज़ीरो बन गया हीरो। तीन ज़ीरो कट गए, एक ज़ीरो एक ज़ीरो यहाँ कट गया। How many shares they must have applied for? 450 shares. Sir आपने फॉर्मूला लिखा है, shares applied in pro rata category कितना है? 15,000. Shares allotted in pro rata category 10,000. Number of shares allotted to defaulter. बड़ी बकवास है, आप इस चक्कर में बिल्कुल मत पड़े और सिर्फ़ और सिर्फ़ चिल्ड्रन अप्लाई करें यूनिटरी मेथड। फिर से यूनिटरी मेथड सिखा देता हूँ एक बार, फिर से सिखाता हूँ, परेशान बिल्कुल मत होइएगा, बहुत आसान है। फॉर्मूला मैंने लिखा ज़रूर है, कुछ बच्चे तो एक तरह रट लेते हैं, बट नेवर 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 मेरे को आज तक नहीं याद हुआ। जिन लोगों को दस हज़ार शेयर्स मिले, they applied for how many children? Fifteen thousand. जिसे एक मिला, he must have applied for what upon what? Fifteen upon ten. जिसको तीन सौ मिले, उस छछूंदर ने कितने शेयर्स के लिए अप्लाई किया होगा बच्चों? Fifteen thousand upon ten thousand into three hundred. साढ़े चार सौ शेयर उसने कंपनी से मांगे। समझ में आ गया यूनिटरी मेथड? अब बच्चे कहेंगे सर मान लीजिए क्वेश्चन में अप्लाइड दिया होता, कि इस पर्सन के पास कितने शेयर्स हैं? 450। तब आप कैसे निकालते हैं? Those who applied for 15,000 were allotted how many? 10,000. That person who applied for one share must have been allotted how many children? 10 upon 15. जिसने साढ़े चार सौ के लिए अप्लाई किया उसको कितने शेयर्स मिले होंगे? जीरो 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 बन गया हीरो। सो चिल्ड्रन आंसर क्या आ जाएगा? 300। समझ में आ गया? तो अप्लाइड दिया होगा तो अलॉटेड निकाल लेंगे और अलॉटेड दिया होगा तो अप्लाइड निकाल लेंगे। यूनिटरी मेथड वर्क्स वेल। रटेंगे तो नहीं फॉर्मूला पक्का? कितना काम कंप्लीट करिए इस क्वेश्चन के लिए अपनी वर्कबुक में ही। तो ये जो 300 शेयर्स आपको यहाँ पे नजर आ रहे हैं हमारे एग्जाम्पल में बच्चों, ये थे आपके 1500 शेयर्स, करेक्ट? और जो आपको नजर आ रहे हैं सो कॉल्ड 450 shares, how many children? 450। ये हमारे एग्जाम्पल में थे how many? 2000। Got it? तो अप्लाइड भी चाहिए, अलॉटेड भी चाहिए। क्यों चाहिए दोनों? क्योंकि एक्चुअली जो पैसा भेजा गया है that is on 450, but actually जो भिजवाना था उसको it is on 300। Is this much understood well? अगला स्टेप क्या है? कंप्यूट द अमाउंट रिसीव्ड, कितना पैसा मिला। फॉर्मूला क्या है बच्चों? नंबर ऑफ शेयर्स अप्लाइड। कितने अप्लाइड है हमारे एग्जाम्पल में? 450 into application money. Question number 42 में एक शेयर पे कितने रुपए का है बच्चों? 20। It is how much? 9000। It is how much? 9000। Clear? Clear? ये 9000 रुपए इस टेबल के हिसाब से अगर हम बात करें बच्चों तो कहीं ना कहीं इस 3 लाख के अंदर जुड़ा हुआ है, और उसके 450 शेयर्स कहीं ना कहीं इस 15,000 के अंदर है, और उसके 300 शेयर्स कहीं ना कहीं इस 10,000 में है। तो ये जो अप्रोच है ये मैक्रो है, सारे लोगों के लिए, पूरी कैटेगरी ऑफ पर्संस के लिए। वो वाली अप्रोच सिर्फ एक डिफॉल्टर के लिए है। तो सब लोगों ने एप्लीकेशन पे 3 लाख भिजवाया, उसने कितना भिजवाया? 9,000। Is that clear? Is that clear?
जो फेविक्विक पी के हैं उनके अलावा बाकी लोग जवाब दे सकते हैं। क्लियर? लिख दिया सबने नौ हजार रुपए। Everybody written this. To B, compute the amount actually due from the defaulter on application. What is the formula, children? Number of shares allotted. कितने शेयर्स अलॉट हुए हैं बच्चों? 300। बीस रुपए के रेट से कितना पैसा हुआ? सिक्स। तो आपको मिला है नौ हजार और आपको एक्चुअली मिलना कितना चाहिए था बच्चों? छह हजार। कितने पैसे एक्स्ट्रा मिल गए? तीन हजार। सर कंपनी लेके भाग जाए इस पैसे को। तीन हजार एक्सेस। समझ में आ गया? समझ में आ गया? इस एनालिसिस टेबल में आपने एक्सेस कॉलम में इस कैटेगरी का कितना पैसा लिखा था बच्चों? वन लाख। तो ये वन लाख सारे लोगों का एक्सेस है, तीन हजार इस डिफॉल्टर का एक्सेस है। सब लोगों का एक लाख एक्सेस कहां एडजस्ट हुआ था बच्चों? अलॉटमेंट पे। इस महान आत्मा का भी कहां एडजस्ट करेंगे पैसा? अलॉटमेंट पे। टू सी कैलकुलेट कर लिया एक्सेस। अब देखना है कि अगली स्टेज पे ये कितने पैसे देगा। People need to answer me, इस पर्सन के पास कितने शेयर्स हैं चिल्ड्रन? तीन सौ। एप्लीकेशन के बाद अगली स्टेज कौन सी है बच्चों? अलॉटमेंट। एक शेयर पे कितने रुपए की? तीस रुपए की। कितना पैसा इसे भिजवाना चाहिए? नाइन। तीन हजार बच्चों कंपनी के पास ऑलरेडी एक्स्ट्रा पड़ा हुआ है, यस और नो? नौ इससे लेना है हमको। शर्म नहीं आती पूरा पैसा मांगते हुए? कितना मांगोगे इससे? छह हजार। भाग गया, the person ran away. क्या बोलेंगे बच्चों इस पैसे को? Arrears. क्या बहुत डिफिकल्ट है? तो स्टार्टिंग के दस पंद्रह क्वेश्चन इस वर्किंग नोट को बगल में रख के आप सॉल्व करेंगे, झटपट आपका आंसर आ जाएगा। बाद में आपको प्रोसीजर पूरा समझ में आ जाएगा। वेरी डिफिकल्ट, वेरी डिफिकल्ट। तो मान लीजिए आपके घर में दूध आता है बच्चों, सौ रुपए का पर डे। दूध वाले को मम्मी ने साढ़े तेरह सौ रुपए दे दिए, साढ़े तेरह सौ। तेरह दिन तो उसने दूध दिया, फोर्टीन डे भाग गया, तो पचास रुपए का ही तो नुकसान हुआ ना। पचासी रुपए आपके जमा थे जो लेके भागा है, पूरा पैसा लेके नहीं भागा। तो अंडरस्टूड ओवर Subscription में एरियर कैसे निकलेगा? पक्का? चलिए यहां तक कर लिया सबने। अलॉटमेंट में बच्चों आपने ड्यू एंट्री में छह लाख रुपए लिखा था, एक लाख पहले ही मिल चुका है, तो अब कितना मिलेगा अगर सब लोग दे दें तो? फाइव लैक्स। और इस बेचारे ने छह हजार रुपए नहीं दिया, तो आपको कितना पैसा मिलेगा चिल्ड्रन? फोर नाइनटी फोर। समझे बात को कि नहीं समझे?
समझ गए बात को? पक्का? सर इसके बाद करियर, इसके बाद जैसे चलता था वैसे ही चलेगा, क्योंकि अलॉटमेंट पे पैसे कम पड़े हैं तो अलॉटमेंट पे कुछ अरियर है, कॉल पे तो पूरा पूरा रहेगा। नहीं समझे? समझ गए। चलिए बाकी कर लेंगे एंट्रीज, झटपट कर लीजिए। So people understood how this arrear is calculated. तो पहले कैलकुलेट करना है कितने पैसे मिले, कितने मिलने चाहिए थे, कितना एक्सेस हो गया, वो अलॉटमेंट पे एडजस्ट हो जाएगा। चलिए फर्स्ट कॉल की एंट्री कर लें बच्चों। Equity share first call account debit to equity share capital. कितने रुपए की कॉल थी बच्चों? पच्चीस रुपए की, और बीस हजार शेयर्स पे तो कितना आ गया? Five lakh. Is there any arrear on call also? Entry is bank account debit, पूरी स्पेलिंग्स लिखिएगा। Call in arrear account debit to equity share first call. यहाँ पे अरियर का कोई प्रॉब्लम नहीं है, जैसे निकलता था वैसे ही निकलेगा, बट ध्यान से सुनिएगा मेरी बात। तीन सौ शेयर्स पे अरियर होगा कि साढ़े चार सौ पे होगा? हाँ, अगर क्वेश्चन अप्लाइड दे दे तो छपा हुआ क्वेश्चन में अप्लाइड रहेगा, आपको मल्टीप्लाई अलॉटेड से करना है, ठीक है। तीन सौ इंटू पच्चीस इज सेवेंटी फाइव हंड्रेड और बैंक में आएगा four ninety two five hundred. Got it children? Then equity share second and final call account debit to equity share capital. कितने रुपए की सेकंड एंड फाइनल कॉल है बच्चों? पच्चीस रुपए की। तो अगेन बीस हजार शेयर्स पे कितनी हो गई? Five lakhs. Here also we have arrears. Answer children. तो it is bank account debit, calls in arrears account debit to equity share second and final call. पच्चीस रुपए की कॉल और तीन सौ शेयर्स, अगेन साढ़े सात हजार आएगा। यस और नो? खाना नहीं खा गया क्या लोग? कि फेविक्विक पी ली उसके बाद सेम आएगा अरियर? चलिए समझ में आ गया। जो लोग अरियर करते हैं और आफ्टर मेनी रिमाइंडर्स पैसा भी नहीं देते, कंपनी क्या करती है? आरती उतारती है उनकी, फोरफीट कर लेती है ना। तो यहाँ पे लिख देते हैं assuming The shares were forfeited. Entry तो सबको पता ही है फोरफीचर की क्या होती है, प्रीमियम तो है नहीं यहाँ पे। हाँ, और बच्चों अगर प्रीमियम का भी क्वेश्चन आता है, ये कैलकुलेशन टेबल का ऐसे ही रहेगा, इसमें प्रीमियम है तो प्रीमियम के साथ ही आप मल्टीप्लाई करेंगे। बताइए बच्चों क्या एंट्री होगी फोरफीचर की? Equity share capital account debit. अब लोगों को समझ में आ रहा होगा मैंने क्यों फोरफीचर के बाद ही पढ़ाया, नहीं तो फिर यहाँ छोड़ के फिर उसको आधा पढ़ना पड़ता, फिर पीछे आना पड़ता। अब सीक्वेंस में चलेगा। Share capital account debit, then what? To calls in arrears, to share forfeited account. कर लेंगे लोग, करिए फास्ट। चलिए, to calls in arrears account followed by to share forfeited या फोरफीचर अकाउंट। 300 शेयर्स थे बच्चों, 100 रुपए के रेट से कॉल्ड अप 30,000। अब यहाँ पे गलतियाँ स्टार्ट होती हैं। बच्चे अरियर में क्या लिखते हैं वो क्वेश्चन में देखते हैं, fail to pay what, allotment and two calls. तो पहले मैं आपको गलत चीज बताता हूँ। 30 रुपए का अलॉटमेंट, 25 की फर्स्ट कॉल, 25 की फाइनल कॉल, कितना हो गया बच्चों? 80 इंटू 300 शेयर्स। तो आप यहाँ पे क्या लिख देंगे बच्चों? 24,000। ठीक है, कौन सा स्टेज आपने पे कर दिया था? एप्लीकेशन 20 रुपए का, 300 शेयर्स 20 रुपए के रेट से कितना लिखेंगे बच्चों? 6,000। आप कहेंगे अरे सही तो है, क्या सही है बच्चों? नो। दिमाग की बत्ती जलाइए मेंटोस खाए बगैर। इस पर्सन ने कितना पैसा हमें दिया था बच्चों? फोर फिफ्टी इंटू ट्वेंटी, नौ हजार। तो बच्चों जब कंपनी के पास आए 9,000 तो कंपनी जब्त भी कितना करेगी? 9,000। यहाँ पे हो जाएगा 21। कैसे आया सर 21? अरे सिंपल है भाई, 6 का अरियर ये हुआ, साढ़े सात और साढ़े सात, साढ़े सात, साढ़े सात, पंद्रह, पंद्रह और छह इक्कीस। समझ में आया ओवर Subscription में क्या डिफरेंस आता है? तो मैं यहाँ पे आपको कैलकुलेशन करके फिर से दिखाता हूँ। 450 शेयर्स पे 20 रुपी के रेट से कितना दिया बच्चों उसने? 9,000। बट इस बेचारे को शेयर्स 300 मिले तो देना कितना चाहिए था इसको? 6,000। How much excess did he pay?
Three thousand. अब तीन सौ शेयर्स पे एट the rate of कितने का अलॉटमेंट है? तीस का। कितना पैसा पे करना चाहिए इसको? नौ हजार। तीन ऑलरेडी इसका एक्सेस है, तो कितना पैसा इसके देने की ज़िम्मेदारी है अलॉटमेंट पे? छह, भाग गया। अरियर क्या होगा चिल्ड्रन? Six thousand. और कॉल पे अरियर क्या होगा सर? कॉल पे तो आसान है, तीन सौ शेयर्स पच्चीस रुपए की कॉल, तीन सौ शेयर्स पच्चीस रुपए की कॉल, साढ़े सात हजार और साढ़े सात हजार। बस ये आपका अरियर हो गया और ये अमाउंट फोरफीटेड हो गया। कौन सा वाला? ओ उल्टा कर दिया। चलिए ट्वेंटी वन एंड नाइन। चलिए बहुत डिफिकल्ट है, एकदम हलवा है, हलवा। समझ में आई बात कि नहीं? पक्का? अब आपको एक टेक्निक भी बता दूँ जहाँ पे आप गलती ना करें। ये कैलकुलेशन बच्चों, ये जो आपको नजर आ रहा है नीलू अंकल वाला, ये किसके लिए करना है? उन लोगों के लिए करना है जिनका कुछ पैसा एनालिसिस टेबल में एडजस्ट हुआ है। क्योंकि अलॉटमेंट पे एक लाख एडजस्ट हुआ तो ये लोग कुछ देंगे कि पूरा अलॉटमेंट देंगे? कुछ कुछ तो दे चुके हैं। भागेंगे तो पार्ट लेके भागेंगे, पूरा लेके भागेंगे? पार्ट लेके भागेंगे। आपके घर में चोरी हो गई, भगवान ना करे ऐसा हो, फिर भूकंप आ गया, thank God थोड़ा चोरी हो चुका था, कमी नुकसान हुआ, बाकी तो चोर ले गया है, उससे पकड़ लेंगे। चोरी होना अच्छी बात है, दाग अच्छे हैं, टाइड का ऐड देखा होगा आपने। समझ में आई बात कि नहीं? समझ में आई बात? पक्का? तो जब क्वेश्चन में लिख के आए फेल टू पे अलॉटमेंट, आपके दिमाग में घंटी बज जानी चाहिए कि आपको ये कैलकुलेशन करना पड़ेगा। बट अगर कॉल का नॉन पेमेंट है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। क्या एक भी फूटी कौड़ी कॉल पे एडजस्ट हुई थी चिल्ड्रन? तो जो कॉल देगा पूरी पूरी देगा और जो भागेगा पूरा लेके भागेगा। तो Partial Arrears सिर्फ उसके लिए कैलकुलेट करना है जिस स्टेज पे इस टेबल में पार्शियली पैसा कहीं एडजस्ट हुआ है। तो टेबल बना के आपको पता लग जाएगा कि वो कैलकुलेशन कल को करना है या नहीं करना है। समझ में आ गया? तो this is the shortest, sweetest and smallest calculation on the planet earth children. नहीं तो ऑथर्स ने पूरे पूरे पेज का कैलकुलेशन भरा हुआ है जो मैं आपको मुश्किल से चार लाइन में करके दिखा रहा हूं। समझ में आई बात? पक्का? पक्का? चलिए इसको भी सेम कैलकुलेशन है जो लिखा था, तो हर बार ऐसे वर्किंग नोट्स बना लेंगे लोग। तो अगर मैं बोलूं कि किसी पर्सन ने फर्स्ट कॉल नहीं दी या सेकंड कॉल नहीं दी, क्या उसके लिए आप ये कैलकुलेशन करेंगे? नो। सिर्फ किसके लिए करना है? रटिए मत अलॉटमेंट वाले के लिए। वो स्टेज जिसने नहीं पे की, जहाँ पे थोड़ा सा पैसा एडजस्ट हुआ। Be polished in speaking. Okay बच्चों, समझ गए बात को? Update fast.
बच्चों क्वेश्चन नंबर 43 नजर आ रहा है, यहाँ पे लिखा है share holder holding 300 share, same category, इसने अलॉटमेंट और कॉल नहीं दिया, और एक और इंसान है जिसके पास कितने शेयर्स हैं, 500, वो भी उसी कैटेगरी का है, बट इसने क्या नहीं दिया, कॉल नहीं दिया। क्या इसके लिए कैलकुलेशन करना पड़ेगा? इसके लिए नहीं करना पड़ेगा, आपको करना पड़ेगा सिर्फ उसके लिए जिसने अलॉटमेंट नहीं दिया। इसके लिए नॉर्मली जैसा था वैसे ही चलेगा। तो सर ये लिखा क्यों है, बेवकूफ बनाने के लिए। ओके, तो ये क्वेश्चन नंबर 43 एंड चिल्ड्रन 44 आप अटेम्प्ट करेंगे, 43, 44 कर लेंगे पक्का? 43, 44 कर लेंगे। चलिए फिर 45, 46 मैं आपको क्लास में करवाऊँगा। ओके कंफर्म? चलिए दैट्स ऑल फॉर टुडे। चलिए।